हेलो गाईज, स्टाक मार्केट न्यूस फॉर अर्ण में आप सभी का अस्वाकत है, आज है 8th of July, दोस्तों बात करेंगे जहां मार्केट इतना ओवर्वेल्यूड हो चुका है, तो दोस्तों ऐसा कौन सा सेक्टर है, जहां पर दोस्तों फोकस किया जाए, तो दोस्तों वो है सेक्टर, चुकि दोस्तों जैसे ही मार्केट में घरावाट आएगी, डेफिनेटली गौर्वर्मेंट के बहुत सारे पकेज़े आएंगे, इंफ्रस्टक्चर के लिए, जिससे दोस्तों यहां पर पूरे देश के अंदर, एक तेजी लाई जा सके, तो दोस्तों आप देख किया था, दोस्तों बेसिकली यहां पर एक तेजी बनती हुँ दिखाई पड़ रही है, और दोस्तों यहां पर मैंने कहा था कि एक range है, जो कि बिसिकली एक selling range है, जो कि 178 से लेकर दोस्तों तक्रीबन 158 के लगबग है, डेफिनेटली दोस्तों यहां पर एक breakout आने वाला, में पॉसिबली हो सकता है, दोस्तों तक्रीबन 163 के लगबग जाने के वाद यह थोड़ा सा नीचे correct करें और support trend line से दोस्तों फिर से उपर जाने की कोशिश करें, इसलिए दोस्तों यहां पर स्टॉक में अगर आप position बनाते भी हैं, तो आपको बिल्कुल भी गवराने की जरूत नहीं है, वहीं दोस्तों बात करेंगे यहां पर एक और company के बारे में जो कि है गायत्री प्रोजेक्ट, दोस्तों यह तक्रीबन stock जो है, आज की तारिक में बात कर तो 30 रुपए के लगबग है, लेकिन दोस्तों एक समय में यह stock काफी heavyweight था, 240 के लगबग इसने एक target तो आपको कल की तारिक में देखने के लिए मिल जाना चाहिए, दोस्तों इस stock के अंदर जबर्दस तेजी बनने वाली है, अल्रेडी दोस्तों इस stock के अंदर एक breakout हो चुका है, उसके बास से दोस्तों तक्रीबन थोड़ा सा यहां पर हमने देखा है कि एक अपनी support trend line के प तो दोस्तों यहां पर देख सकते हैं कि अगर हम infra की company को देखते हैं, तो definitely उनके अंदर दोस्तों जो net profit है, वो quarter 4 में थोड़ा कम देखने के लिए मिल रहा है, जो कि अगर आप compare करेंगे quarter 3 से, लेकिन दोस्तों यहां पर situation कुछ अलग है, definitely दोस्तों यहां पर infra के अंदर ए आपको अगली वीडियो का notification मिल जाएगा, वीडियो में कुछ भी informative और अच्छा लाइक कर दीजिए और फ्रेंड के साथ ग्रूप शेना मत भूलेगा, चलिए thank you